Hey guys, welcome to the session. इस सीरीज में हम sd yadav का मैथ्स पढ़ रहे हैं, जिसमें एक पार्ट हम कर चुके हैं number system का। आज दूसरा पार्ट है इसका, sankhya paddhti या number system पार्ट सेकंड, जिसमें पिछले पार्ट में हमने 10 क्वेश्चन एक पार्ट के कंप्लीट कर लिए थे और आज उसका बी पार्ट है। ये मैं अभी एग्जाम्पल करा रहा हूँ आप लोगों को, जो चैप्टर के पहले number system वाले चैप्टर के पहले एग्जाम्पल दिए हुए हैं, उदाहरण दिए हुए हैं, हल सहित उदाहरण यानी कि सॉल्व्ड एग्जाम्पल। तो उसमें फर्स्ट टाइप का चल रहा है, उसका बी पार्ट, फर्स्ट टाइप का बी पार्ट, और इसका नाम है जोड़ी गई संख्याओं में कोई संख्या ज्ञात करना। ठीक है, जोड़ी गई संख्याएँ दी जाएंगी, उसमें से एक संख्या ज्ञात करनी होगी और ये इसका टाइप है। अगला इसकी शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन किस टाइप से देगा वो? क्वेश्चन देगा तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है। तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है, तो ठीक बीच वाली सम संख्या क्या होगी? ठीक है, अब जब भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक बीच वाली संख्या, ठीक बीच वाली संख्या पूछ रहा है, तो ये होता है आपका योग बटे एन। योग बटे एन मतलब जो योग दे रखा होगा वो अपॉन उसका नंबर ऑफ टर्म्स या संख्याएं। तो योग दे रखा उसने कितना, 24, 24 बटे और संख्याएं कितनी है, एन 3 है, तो तीन अट्ठे चौबीस, इसकी जो ठीक बीच वाली संख्या होगी वो 8 हो जाएगी। ध्यान रखेंगे, तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है, ठीक बीच वाली सम संख्या क्या होगी, तो ठीक बीच वाली संख्या निकलेगी योग बटे एन। योग दे रखा है 24 और एन यानी कि नंबर ऑफ टर्म्स दे रखी है 3, तो 24 बटे 3 8, इनकी जो सबसे बीच वाली संख्या होगी वो 8 होगी। क्लियर है? इसी टाइप से आगे चलेंगे। पांच क्रमागत सम संख्याओं का योग 80 है, सबसे छोटी सम संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखो ठीक बीच वाली संख्या हमें पता है, इसका फॉर्मूला होता है या इसका तरीका होता है बीच वाली सम संख्या निकालने का, 80 बटे कितनी संख्याएं हैं, 5, 80 बटे 5 यानी कि योग बटे एन, 80 बटे 5 का मतलब हो जाएगा 16, तो 16 ये इसका जो है बीच का नंबर आएगा, सबसे मिडल वाला। तो ठीक बीच वाली संख्या क्या है, 16। अगर ठीक बीच में 16 हो और टोटल संख्या कितनी हो 5, तो यहाँ पे आपके दो दो नंबर होंगे, दो नंबर इधर आगे होंगे और दो नंबर इधर पीछे होंगे, और सम संख्याएं दे रखी हैं। तो 16 का पिछला नंबर क्या होगा, 14 होगा, और उसका पिछला नंबर क्या होगा, 12। तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी, 12, 12। और अगर हम बड़ी देखें तो 16 का अगला नंबर क्या होगा, सम संख्या 18, और उससे अगला नंबर क्या होगा, 20, तो सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी 20।
लेकिन वो सबसे बड़ी नहीं पूछ रहा, सबसे छोटी पूछ रहा है, तो छोटी कितनी होगी? बारह होगी। एक बार और बता देता हूँ, पाँच क्रमागत सम संख्याओं का योग अस्सी है। मैंने बोला था योग बटे एन यानी कि नंबर ऑफ टर्म्स, तो अस्सी बटे पाँच अगर हम कर दें तो क्या आएगी? ठीक बीच वाली संख्या आ जाएगी। तो बीच में अगर सोलह है, ठीक बीच वाली संख्या कितनी आई है? सोलह। तो ठीक बीच में अगर सोलह है और सम संख्याएं हैं तो सोलह से एक पीछे चौदह होगी और दूसरी पीछे बारह होगी, क्योंकि पांच सम संख्याएं हैं तो एक बीच वाली सोलह हो गई, तो दो इधर होंगी और दो इधर होंगी, टोटल पाँच हो जाएंगी। तो सोलह के पहले यानी कि छोटी अगर दो होंगी तो एक चौदह होगी और एक बारह होगी, तो बारह सबसे छोटी हो गई। और बड़ी आगे अगर दो होंगी तो एक अट्ठारह होगी, एक बीस हो गई, तो इनमें सबसे बड़ी संख्या बीस होगी और सबसे छोटी बारह होगी। वो पूछ रहा था सबसे छोटी सम संख्या ज्ञात कीजिए, तो ये होगी बारह। क्लियर है? चलिए, पांच क्रमागत सम संख्याओं का योग दो सौ पचास है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। अब पांच क्रमागत सम संख्या दे रखी है, उनका योग दो सौ पचास है, तो योग अगर दो सौ पचास है तो बीच वाली संख्या कौन सी होगी? बीच वाली संख्या ये होगी दो सौ पचास बटे पाँच, यानी कि पाँच पंजे पच्चीस, फिफ्टी। ठीक बीच वाली संख्या कितनी हो गई? पचास हो गई। अब ठीक बीच वाली संख्या अगर पचास है तो टोटल पांच संख्याएं हैं, पांच संख्या अगर पांच भी पचास हो तो दो इधर होंगी, दो इधर होंगी और दो इधर होंगी। तो पचास से पहली, पचास से जस्ट पहली सम संख्या कौन सी होगी? अड़तालीस। और अड़तालीस से अगली सम संख्या कौन सी होगी पीछे में? छियालीस। तो छोटी में तो आ गई फोर्टी सिक्स। पचास से अगली नेक्स्ट सम संख्या कौन सी होगी? बावन, और उससे नेक्स्ट होगी चौवन। तो उसने पूछा था सबसे बड़ी सम संख्या ज्ञात कीजिए, सबसे बड़ी इन पांचों में सबसे बड़ी सम संख्या कौन सी है? फिफ्टी फोर है। पांच क्रमागत सम संख्याओं का योग दो सौ पचास है, योग दो सौ पचास है, तो योग बटे संख्या यानी कि n अगर हम कर दें, यानी कि दो सौ पचास बटे पाँच अगर हम कर दें तो ठीक बीच वाली संख्या मिल जाती है। और ठीक बीच वाली संख्या कितनी मिली है? पचास। अब इस पचास को बीच में रखेंगे क्योंकि ठीक बीच वाली है, पचास के बीच में रखा है तो पांच संख्याएं हैं, तो दो इधर होंगी लेफ्ट में और दो इधर होंगी राइट में, तो पांचवी तो पचास है, दो इधर दो इधर, तो इससे पहली छोटी संख्या अड़तालीस और उसके पहली छोटी संख्या छियालीस, तो छोटी संख्या हो गई छियालीस सबसे छोटी इनमें, और अगली बड़ी संख्या बावन और उससे अगली बड़ी संख्या चौवन। वो पूछ रहा था इन पांचों में सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? फिफ्टी फोर होगी। देखो पांच संख्या है, छियालीस, अड़तालीस, पचास, बावन और चौवन, ये संख्याएं हैं, सबसे बड़ी है इनमें फिफ्टी फोर। उम्मीद है समझ आ गया होगा।
तीन क्रमागत विषम संख्याओं का योग इक्यावन है, तीन का विषम संख्याओं का योग इक्यावन है, ठीक बीच वाली विषम संख्या कौन सी होगी? कितना है? तीन का विषम संख्याओं का योग इक्यावन, तो इक्यावन बटे तीन अगर मैं कर दूं योग बटे एन, योग बटे एन यानी कि इक्यावन बटे तीन, सत्रह ते इक्यावन, तो बीच वाली संख्या कितनी आएगी? सत्रह। ठीक बीच वाली संख्या, ठीक बीच वाली संख्या है सेवनटीन, तो ठीक बीच में अगर सत्रह होगा तो कितनी संख्याएं हैं? तीन है, तो एक इधर होगी और एक इधर होगी। सत्रह से अब ध्यान देना है, सत्रह के बाद और सत्रह के पहले विषम संख्याएं दे रखी हैं, तो सत्रह से पहली विषम संख्या कौन सी होगी? पंद्रह, और सत्रह के बाद की विषम संख्या होगी उन्नीस। वो पूछ रहा था कि सबसे ठीक बीच वाली विषम संख्या कौन सी होगी, बीच वाली तो ये आ जाएगा सत्रह आ जाएगा इसका आंसर। ठीक बीच वाली विषम संख्या कौन सी होगी? सत्रह होगी। अगर वो पूछता छोटी विषम संख्या इनमें से कौन सी होगी तो पंद्रह होगी, और उनमें से बड़ी विषम संख्या उन्नीस होगी। छोटी पूछेगा पंद्रह, बड़ी उन्नीस, और ठीक बीच वाली कितनी होगी? सेवनटीन यानी कि सत्रह। क्लियर है? सिंपल क्वेश्चन है। योग बटे एन ये ध्यान रखेंगे तो इसमें ठीक बीच वाली संख्या मिल जाती है। पांच क्रमागत विषम संख्याओं का योग एक सौ पैंतालीस है, सबसे छोटी विषम संख्या ज्ञात कीजिए। अब की बार पांच संख्या दे दी तो योग एक सौ पैंतालीस है, बीच वाली संख्या कौन सी आएगी? एक सौ पैंतालीस बटे पाँच, ये ठीक बीच वाली संख्या आ जाएगी। ठीक बीच वाली संख्या क्या होगी? एक सौ पैंतालीस बटे पाँच, यानी कि पाँच दूनी दस और पाँच नौ में पैंतालीस, ट्वेंटी नाइन। तो ट्वेंटी नाइन अगर किन्हीं संख्याओं के बीच में हो, ट्वेंटी नाइन किन्हीं संख्याओं के बीच में हो तो अगली संख्या एक होगी और उससे अगली दूसरी होगी, फिर इससे पिछली एक होगी और उससे पिछली दूसरी होगी। यानी कि पांच संख्याओं में ये अगर पांच भी हो तो दो इधर होंगी और दो इधर होंगी, टोटल पांच संख्या हो जाएंगी। तो उनतीस से पहली विषम संख्या सत्ताईस और सत्ताईस से पहली विषम संख्या पच्चीस, तो ये ट्वेंटी फाइव। सबसे छोटी कौन सी हो गई? ट्वेंटी फाइव। और अगर बड़ी पूछता है उनतीस की अगली विषम संख्या इकतीस और इकतीस की अगली विषम संख्या तैंतीस, तो सबसे बड़ी विषम संख्या इनमें हो जाएगी तैंतीस और सबसे छोटी विषम संख्या होगी पच्चीस। छोटी पूछ रहा था तो क्या जाएगा? ट्वेंटी फाइव। ठीक, पहले सबसे पहले हम इसको फाइंड करते हैं ठीक बीच वाली संख्या एक सौ पैंतालीस बटे पाँच, यानी कि जो योग है इसका बटे एन। एक सौ पैंतालीस बटे पाँच यानी कि उनतीस ठीक बीच वाली संख्या मिल गई। पांच संख्याएं हैं टोटल, तो दो इसके लेफ्ट में होंगी और दो राइट में, यानी कि दो पीछे होंगी और दो आगे होंगी। तो दो पीछे होंगी इसकी विषम में, तो सबसे पहली पीछे वाली सत्ताईस होगी, उसके लास्ट में पीछे वाली पच्चीस होगी। तो पच्चीस, सत्ताईस, उनतीस, फिर इकतीस, तैंतीस। तो इसमें छोटी पूछ रहा था पच्चीस हो जाएगी, आंसर होगा पच्चीस।
पाँच क्रमागत विषम संख्याओं का योग पचपन है, सबसे बड़ी विषम संख्या ज्ञात कीजिए। अब ठीक बीच वाली हमें सबसे पहले निकालनी है। बीच वाली विषम संख्या कौन सी होगी? योग यानी कि पचपन बटे एन, ये एन नंबर ऑफ टर्म्स पाँच, तो ग्यारह पंचे पचपन, ठीक बीच वाली संख्या ग्यारह है। ठीक बीच वाली संख्या ग्यारह है, पाँच टोटल संख्या है, तो दो संख्याएँ यहाँ हो जाएँगी पीछे और दो संख्याएँ आगे हो जाएँगी। तो ग्यारह से जस्ट पीछे वाली नौ और नौ से जस्ट पीछे वाली सात, सबसे छोटी सात, ग्यारह से जस्ट आगे वाली तेरह, तेरह से जस्ट आगे वाली पंद्रह, सबसे बड़ी विषम संख्या इसमें कौन सी होगी? फिफ्टीन होगी। ठीक है, क्लियर है? उम्मीद करता हूँ ये समझ आ गया होगा। आसान क्वेश्चन है, लेकिन जिनका बेसिक क्लियर नहीं है, जो स्टार्टिंग कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। अब इसी का टाइप सी है। फर्स्ट टाइप के जो क्वेश्चन थे उन्हीं में सी टाइप का है। अभी तो पिछले वाले टाइप में हमें दे रखी थी विषम संख्याएँ, विषम नंबर्स, और यहाँ पे आएँगे सम नंबर्स। जैसे पिछले में दे रखा तीन पाँच सात इस टाइप से, यहाँ पे आएँगे चार छः दो आठ इस टाइप से। चार क्रमागत सम संख्याओं का योग छत्तीस है, तो तीसरी संख्या ज्ञात कीजिए। अब ऐसी कंडीशन में हमें इनको मानना पड़ेगा एक्स बाई जेड कुछ भी। तो अगर एक्स मान लें कोई सम संख्या है तो उसकी चार क्रमागत सम संख्याएँ कौन सी होंगी? तो अगर एक एक सम संख्या एक्स है, एक सम संख्या एक्स है, तो उससे अगली सम संख्या कौन सी होगी? एक्स प्लस टू। उससे अगली संख्या कौन सी होगी? एक्स प्लस फोर, इस टाइप से, और उससे अगली सम संख्या होगी एक्स प्लस सिक्स। तो ये हो गई चार संख्याएँ, एक दो तीन और ये चार, और इनका योग दे रखा उसने थर्टी सिक्स। इसमें एक एक्स, दो एक्स, तीन एक्स, चार एक्स, तो इसमें फोर एक्स हो गए प्लस दो और चार, आठ और छः, चौदह, four four x plus fourteen बराबर हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो फोर एक्स बराबर होगा थर्टी सिक्स में चौदह माइनस में चला जाएगा, तो फोर एक्स बराबर हो जाएगा, इसमें छः में से चार जाएँगे दो और तीन में से एक जाएगा दो। गलत तो नहीं हो गया है, देखते हैं कितना आता है। ये बचेगा थर्टी सिक्स योग है इसका। चार क्रमागत सम संख्याओं का योग थर्टी सिक्स है, छः चार दस और दो बारह, सॉरी ये बारह होगा यहाँ पे, ये दो था, दो और चार छः और छः बारह, तो ये बारह हो जाएगा। तो थर्टी सिक्स माइनस ट्वेल्व, तो ये बच जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो चार छंग चौबीस, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? छः आ जाएगी। जब एक्स की वैल्यू छः है, वो बोला तीसरी सम संख्या ज्ञात कीजिए इसमें से, तो तीसरी संख्या ये पहली है, ये दूसरी है और ये तीसरी है, इसकी वैल्यू पूछ रहा है। तो x प्लस फोर की वैल्यू बतानी है, यानी कि six plus four is equal to ten. ठीक है, तो तीसरी सब तीसरी जो इसमें सम संख्या वो कितनी है, टेन हो जाएगी।
एक बार मैं और बता देता हूँ, जब ये नंबर पिछले वाले तो उसमें दे रखे थे हमने टाइप में, विषम नंबर पूछ रहा था तीन या पाँच, लेकिन अगर सम नंबर पूछेगा तो इसी टाइप से करना पड़ेगा इसको प्रॉपर मेथड से। कैसे? चार क्रमागत सम संख्या का योग छत्तीस है, तो पहली क्रमागत सम संख्या हमने मान ली एक्स है, अगली होगी एक्स प्लस टू, ये मैंने बताया भी थे स्टार्टिंग में, उससे अगली एक्स प्लस फोर, उससे अगली एक्स प्लस सिक्स, और टोटल योग कितना इनका थर्टी सिक्स। तो एक्स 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 मैंने ऐड कर दिया, फोर एक्स हो गए, यहाँ से दो और चार छः, छः और छः बारह, तो फोर एक्स प्लस ट्वेल्व बराबर योग कितना इनका छत्तीस। तो फोर एक्स बराबर छत्तीस माइनस बारह, यानी कि फोर एक्स बराबर हो जाएगा चौदह, चौबीस। तो चार से इसको चौबीस को छः बार काट देंगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी छः। अब एक्स की वैल्यू छः का मतलब क्या है, सबसे छोटी सम संख्या छः है, उससे अगली होगी छः प्लस दो आठ, उससे अगली होगी छः प्लस चार दस, तो तीसरी भी सम, सम संख्या पूछ रहा था वो होगी दस। क्लियर है? वैसे ये छह क्रमांक सम संख्याओं का योग कितना है एक सौ दो, योग दे रखा उसने एक सौ दो, और छह क्रमांक सम संख्या है। तो पहली क्रमांक सम संख्या अगर हो x तो अगली होगी x प्लस टू, उससे अगली होगी x प्लस फोर, उससे अगली होगी x प्लस सिक्स, कितनी होगी एक दो तीन चार, उससे अगली होगी x प्लस एट और उससे अगली होगी x प्लस टेन। इन सब का योग दे रखा है एक सौ दो। कितनी संख्या होगी एक दो तीन चार पाँच और एक छः। अब इसमें x जोड़ लो सारे, एक दो तीन चार पाँच छः, तो सिक्स एक्स प्लस दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह और छः चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस और दो तीस, सिक्स एक्स प्लस तीस बराबर एक सौ दो, छः एक्स प्लस तीस बराबर एक सौ दो। तो छः एक्स बराबर क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ दो माइनस में चला जाएगा थर्टी, तो सिक्स एक्स बराबर हो जाएगा दो में से जीरो जाएगा दो और दस में से तीन जाएगा सात, बहत्तर। सिक्स एक्स की वैल्यू बहत्तर, तो छः से कट जाएगा बारह छंग बहत्तर, एक्स की वैल्यू आ जाएगी बारह। अब एक्स की वैल्यू अगर बारह है, वो बोला सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए, तो सबसे छोटी संख्या भी क्या है, एक्स है, तो एक्स की वैल्यू बारह, सबसे छोटी संख्या आ जाएगी बारह। क्लियर है? सबसे छोटी संख्या बारह है। अगर वो पूछता तीसरी संख्या कौन सी है, तो तीसरी एक्स प्लस फोर है, चौथी एक्स प्लस सिक्स है, पांचवी एक्स प्लस एट है, छठी एक्स प्लस दस है और दूसरी एक्स प्लस दो है। जो पूछेगा उसमें ऐड कर देंगे एक्स की वैल्यू को। क्लियर? चलिए, चार क्रमागत विषम संख्याओं का योग बहत्तर है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। अब सम संख्या हो या विषम संख्या हो, क्रमागत में यही आता है। अगर सबसे पहली या सबसे छोटी विषम संख्या x हो तो अगली विषम संख्या कौन सी होगी, x प्लस टू होगी, उसके बाद कौन सी होगी, x प्लस फोर होगी, और उसके बाद होगी x प्लस सिक्स, और इनका सबका योग दे रखा उसने चारों संख्याओं का, एक दो तीन चार, इनका योग दे रखा है बहत्तर। तो x जोड़ लो, एक दो तीन चार फोर एक्स प्लस दो और चार छः और छः बारह, तो फोर एक्स प्लस ट्वेल्व बराबर सेवेंटी टू, तो फोर एक्स बराबर हो जाएगा बहत्तर माइनस बारह, तो ये हो जाएगा साठ, और फोर एक्स बराबर साठ, तो एक्स बराबर पंद्रह। जब x की वैल्यू पंद्रह है, वो बोला सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, सबसे बड़ी संख्या है x प्लस सिक्स, तो x प्लस सिक्स की वैल्यू पूछ रहा है, यानी कि पंद्रह प्लस छः ट्वेंटी वन, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, इक्कीस हो जाएगी इनमें। चार क्रमागत विषम संख्याओं का योग बहत्तर है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, सबसे बड़ी संख्या है हमारे पास ट्वेंटी वन। तो जब ये तरीका हो, यहाँ पे आ, सम नंबर दिए हों, नंबर ऑफ टर्म्स जो है, यानी कि n बराबर जो है सम संख्या हो, तो इसी तरह तरह से करेंगे। छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग एक सौ अस्सी है, विषम संख्याएं हैं छह हैं, तो x plus x plus two plus x plus four plus x plus six plus x plus eight plus x plus ten, वही वाला नंबर आ गया बराबर एक सौ आठ। तो कितने संख्या हैं, छः हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, जितनी संख्या होंगे उतनी एक्स होंगे, तो सिक्स एक्स हो गया प्लस दो और चार छः और छः बारह और आठ बीस और दस तीस, छः एक्स प्लस तीस बराबर एक सौ आठ। अब इसमें से छः एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ आठ माइनस तीस, यानी कि सिक्स एक्स बराबर सेवेंटी एट। तो x बराबर कितना होगा, तेरह छंग अठहत्तर, x की वैल्यू हो जाएगी तेरह, छः कम छः और छः तीय अट्ठारह, तो x बराबर हो जाएगा थर्टीन। x बराबर थर्टीन का मतलब सबसे छोटी विषम संख्या इसमें तेरह है। वो बोला चौथी संख्या ज्ञात कीजिए, तो पहली दूसरी तीसरी और चौथी, ये है चौथी विषम संख्या, यानी कि x प्लस सिक्स की वैल्यू पूछ रहा है, तो तेरह और छः उन्नीस, नाइनटीन है सबसे, मतलब नाइनटीन है इसमें चौथी विषम संख्या, क्रमागत विषम संख्या। क्लियर है कि नहीं? क्लियर अगर नहीं हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना। चौथी विषम संख्या एक सौ आठ ही था ना, ध्यान रखना इसका। ओहो, मैंने ऊपर एक सौ आठ ले लिया, एक सौ अस्सी था ये, ध्यान नहीं जा रहा है रात में। खैर इसको एक सौ अस्सी कर देंगे, अगर इसकी जगह एक सौ अस्सी है तो मैं एक सौ अस्सी से भी सॉल्व करके दिखा देता हूँ। ये ये वाला योग तो ये आ जाएगा, तो सिक्स एक्स प्लस थर्टी बराबर एक सौ अस्सी और सिक्स एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ पचास, तो छः से कट जाएगा ये, एक्स बराबर पच्चीस, छः दूनी बारह, तीन छः पंजे तीस। जब x बराबर पच्चीस है तो, तो चौथी संख्या कौन सी, x प्लस सिक्स, तो हो जाएगा x प्लस सिक्स यानी कि पच्चीस प्लस छः यानी कि इकतीस। तो अगर एक सौ अस्सी ले रहा मैं इनका योग, तो इसकी चौथी संख्या कौन सी आ रही, थर्टी वन, और मैंने एक सौ आठ लेके कर दिया था, वो ध्यान नहीं दिया, एक सौ अस्सी को एक सौ आठ लिख दिया मैंने, तो आंसर कितना आ रहा था, नाइनटीन। ध्यान रखेंगे।
ठीक है, जो एक्चुअल क्वेश्चन था ये 180 वाला, उसका आंसर ये है, वो मैंने 108 लेके कर दिया तो उसका आंसर 19 है। जब कर दिया तो कर दिया, सीख लेना इसको, दो दो क्वेश्चन समझ लेना इसको। अब दूसरा टाइप है इसका, संख्याओं के वर्गों और घनों पर घनों के योग पर आधारित प्रश्न। वर्ग और घन होते हैं। अब इसमें अगर वो बोल दे कि मान लो वन से लेके एन तक कोई नंबर दिए हो और उनका वर्ग निकालना हो, कोई घन पूर्णांक अगर दिए हो तो उनका वर्ग निकालना हो तो वर्ग क्या होगा, यानी कि स्क्वायर क्या होगा, n into n plus one into two n plus one, n n into n plus one into two n plus one upon six. अगर ये पूर्णांक दिए हों और इनके वर्गों का योग पूछ रहा हो तो n into n plus one यानी कि एक से लेकर एन तक कुछ धन पूर्णांक है, पूर्णांक है, उनके वर्गों का योग एक से लेके एन तक के वर्गों का योग क्या होता है, वर्गों का योग होता है n into n plus one into two n plus one upon six. अगर वो पूछ ले कि इनके घनों का योग क्या होता है, एक से लेके एन तक के घनों का योग, एक एक से लेके एन तक के घनों का योग, तो ये होगा n into n plus one upon two इसका square, n into n plus one upon two का होल स्क्वायर। ठीक है, ये घनों का योग है और वो वर्गों का योग है। अब इसमें क्वेश्चन देगा, टाइप ए है इसका, इनका योग ज्ञात कीजिए, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, यानी कि अस्सी का स्क्वायर तक पूछ रहा है। तो वर्गों का योग है, वर्गों के योग में क्या लगेगा, n into n plus one two n plus one upon six, n into n plus one into two n plus one upon six. अब सबसे पहले ध्यान देना नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं यहाँ पे, एन कितना है, तो एन यहाँ पे एक से लेके अस्सी तक है, तो यहाँ पे एन, एन कितना है, अस्सी है, इसमें लग देंगे, रख देंगे एन की जगह, तो अस्सी एन की वैल्यू, और एन प्लस वन यानी कि अस्सी प्लस वन इक्यासी, तो गुणा इक्यासी, और into two n plus one, two into अस्सी एक सौ साठ प्लस एक एक सौ इकसठ बटे छः, इससे कट काटना है इसको, अस्सी गुणा इक्यासी बटे गुणा एक सौ इकसठ बटे छः, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, दो से काटेंगे चालीस बार और दो से तीन बार, तीन से काटेंगे सत्ताईस तीन इक्यासी, तो चालीस गुणा सत्ताईस गुणा एक सौ इकसठ, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे आप तो seventeen three eight eight zero ये आ जाएगा, सत्रह हज़ार सत्रह अड़तीस अस्सी। तो एक से लेके अस्सी तक के स्क्वायर का जो सीरीज है उसका अगर हम योग निकालेंगे n into n plus one into two n two n plus one upon six से, तो ये निकल के आएगा सत्रह अड़तीस अस्सी, एक लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ अस्सी। क्लियर है? मल्टीप्लाई कर लेना इसको चालीस सत्ताईस एक सौ इकसठ को।
बीस का स्क्वायर, इक्कीस का स्क्वायर, बाईस का स्क्वायर और सत्तर का स्क्वायर। फिर वो कंडीशन बनी है जो मैंने पिछले टाइप में बताया था पिछली वीडियो में कि बीच में से अगर कोई संख्या हो तो सबसे पहले उसको स्टार्टिंग से फर्स्ट से निकालते हैं और फिर उसमें से वो माइनस कर देते हैं जहाँ तक का नहीं चाहिए होता है। ठीक है, तो मैं एक से लेके सत्तर तक में एन कितना होगा, सेवेंटी, और इसमें से मुझे चाहिए बीस से आगे का, तो उन्नीस तक का माइनस कर दूंगा। एक से लेके उन्नीस तक में एन कितना होगा, अब एक से लेके सत्तर तक में एन सेवनटीन और एक से लेके उन्नीस तक में एन नाइनटीन। ठीक है, तो टोटल पहले एक से लेके सत्तर तक का निकाल देंगे और एक से लेके उन्नीस तक का उसमें से माइनस कर देंगे। तो n into n plus one यानी कि सत्तर गुणा इकहत्तर, n into n plus one into two n plus one, तो टू एन मतलब सत्तर गुणा दो एक सौ चालीस प्लस एक एक सौ इकतालीस बटे छः, ये कुछ आएगा एक से लेकर सत्तर तक का। उसमें से माइनस करेंगे हम एक से लेके उन्नीस तक का, तो एन बराबर उन्नीस है, उन्नीस गुणा एन प्लस वन यानी कि बीस गुणा टू एन प्लस वन, उन्नीस दूनी अड़तीस प्लस एक उनतालीस बटे छः, इसमें से ये माइनस कर देंगे। क्लियर है? तो काट के देखेंगे इसको, दो से काटेंगे पैंतीस बार और दो से काटेंगे तीन बार और तीन से काट देते हैं हम, ये कट जाएगा आपका एक सौ इकतालीस, तीन चौको बारह और तीन सत्ते इक्कीस, तो बचेगा पैंतीस गुणा इकहत्तर गुणा सैंतालीस। अब मैं इसको तीन से काट देता हूँ, तीन तीन दूनी छः और तेरह तीन उनतालीस, दो से काट देता हूँ दस बार, उन्नीस गुणा तेरह गुणा दस, ये तीन नंबर यहाँ बच गए, उन्नीस गुणा ये उन्नीस है, उन्नीस गुणा दस गुणा तेरह। अब इसका मल्टीप्लाई करके क्या आ रहा है ऊपर, eleven sixty seven ninety five, ये मल्टीप्लाई कर लेना खुद से, देख लेना इसको, eleven sixty seven ninety five और इसका मल्टीप्लाई करके आएगा चौबीस सौ सत्तर, चौबीस सौ सत्तर, तो ग्यारह हज़ार एक लाख सोलह हज़ार सात सौ पचानवे, एक लाख सोलह हज़ार सात सौ पचानवे माइनस चौबीस सौ सत्तर, ये बचेगा एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ पच्चीस, एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ पच्चीस, ये आंसर आ जाएगा। ये कैलकुलेशन आपको खुद करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस से सही हो जाएगी ये। एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ पच्चीस कैलकुलेट करेंगे, आपकी जो कैलकुलेशन है वो शार्प हो जाएगी। क्लियर है? तरीका बता रहा हूँ बस कैसे सॉल्व करना है। बीस से लेके सत्तर तक पूछा था, तो पहले एक से लेके सत्तर तक का निकाला, उसमें एक से लेके उन्नीस तक का माइनस कर दिया, तो बीस से सत्तर बच गया शेष एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ पच्चीस। एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का cube plus dot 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 ninety का क्यूब, आपकी क्या क्यूब का पूछ रहा है। क्लियर है? तो क्यूब में फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, n into n plus one upon two का whole square, n into n plus one upon two का whole square, n into n plus one upon two का होल स्क्वायर।
ठीक है, अब एक से लेकर नब्बे तक एन कितने हैं, नाइन्टी है, तो एन की वैल्यू नाइन्टी गुणा एन प्लस वन यानी कि नाइन्टी वन अपॉन टू और इसका स्क्वायर, दो से कट जाएगा पैंतालीस बार, और पैंतालीस गुणा इक्यानवे इसका फोर्टी फाइव इंटू नाइन्टी वन का होल स्क्वायर, तो ये आ जाएगा हमारे पास one six seven six nine zero two five. Multiply करना पड़ेगा आपको खुद, ठीक है, ध्यान रख लेना, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर निकालना है इसका सोलह छिहत्तर नब्बे पच्चीस, सोलह छिहत्तर नब्बे पच्चीस इसका क्यूब आ जाएगा एक से लेके नब्बे तक की टर्म्स का। ठीक, चलिए अगले पे चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। अब पंद्रह सोलह सत्रह से साठ तक का क्यूब फाइंड करना है, तो पहले मैं इसको एक से लेके साठ तक का निकाल दूंगा और उसमें से माइनस कर दूंगा मैं एक से लेके चौदह तक का क्यूब। क्लियर है, एक से लेके साठ तक का फाइंड करेंगे, फिर एक से लेके चौदह तक का उसमें से माइनस कर देंगे। अब एक से लेके साठ तक का कितना आएगा, n into n plus one, यानी कि साठ है यहाँ पे एक से लेके साठ तक का एन, तो n into n plus one इकसठ अपॉन टू का स्क्वायर माइनस, अब एक से चौदह में एन कितना फोर्टीन, तो चौदह गुणा पंद्रह अपॉन टू और इसका स्क्वायर, एन एक से लेकर साठ तक में एन साठ हो गया, तो n into n plus one upon two का होल स्क्वायर, साठ गुणा इकसठ बटे दो का होल स्क्वायर। एक से लेकर चौदह तक में एन चौदह हो गया, चौदह गुणा पंद्रह बटे दो n into n plus one upon two इसका होल स्क्वायर। तो एक से लेकर साठ तक वाले का कितना निकलेगा, तैंतीस अड़तालीस नौ सौ, इसका आ जाएगा तैंतीस अड़तालीस नौ सौ, और माइनस करेंगे दो से कट जाएगा तीस बार, तीस गुणा इकसठ का होल स्क्वायर, दो से कट जाएगा ये दो सत्ते चौदह, तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच का स्क्वायर, एक सौ पाँच का स्क्वायर ग्यारह, ग्यारह जीरो पच्चीस होता है, ग्यारह जीरो पच्चीस। तो इसमें से इसको माइनस करेंगे, ये आ जाएगा तैंतीस सैंतीस आठ सौ पचहत्तर, तैंतीस सैंतीस आठ सौ पचहत्तर। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ ये समझ आ गए होंगे। कैलकुलेशन इसमें बड़ी होती है इस टाइप के क्वेश्चन में। डेली इसमें मैं आपको लगभग एक टाइप तो कराऊंगा ही पूरा दस क्वेश्चन का, या अगर आगे पीछे भी हुआ तो ज़्यादा भी करा सकता हूँ। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतने रखते हैं, कल मिलेंगे नए टाइप के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।